सावन के इस पावन महीना में हमें बाबा को जल चढ़ाने का स्वभाग प्राप्त हुआ नमस्कार मैं रितेश आप सभी का आपके अपने यूटूब चैनल रितेश मिस्रा व्लोक्स में स्वागत करता हूँ दोस्तो मैं अभी आज उका हूँ भगवान सिव की नगरी कारो में दोस्तो हमें आज भगवान सिव को जल चाहने का मौका मिला तो दोस्तो बिना देरी के हम चलते हैं बाबा की नगरी कारो मंदिर दोस्तो अभी तक आपने वीडियो को लाइक और चैनल को सस्क्राइब नहीं किया है तो जल्दी से चैनल को सस्क्राइब कर लें तो दोस्तो हम विश्टार से कारो की कहानी जानेंगे तो सीधे सबसे पहले चलते हैं मंदीर पे दोस्तों और फाइनली हम मंदीर के प्रांगण में प्रवेश कर चुके हैं और हमारे पीछे आप तालाब और भगवान सीव का मंदीर देख सकते हैं कामिस्वर्धाम के नाम से पसीध्य मंदीर कारो नामक अस्थान पे इस्तित है और यहां पे रुके हुए थे और यहां से गए थे तो मैं दोस्तों सबसे पहले यहां पे जल चड़ाओंगा और देश्तार से यहां पे आगे की कहानी जानेंगे सबसे पहले हम चलते हैं जल चड़ाते हैं जल चड़ाते हैं और आप साथ साथ यह विक से देख सकते हैं कि भगवान सीव यहीं पे तपस्या कर रहे थे और काम देव ने उनकी तपस्या भं करनी चाहिए तो भगवान सीव ने यहीं पे उन्हें जला कर भस्म कर दिया और आज भी अब देख सकते हैं आप दोस्तो अभी तक आपने यहां का फूल वीडियो नहीं देखा है तो फाइनली आप डिस्क्रिप्शन में लिंक है या फिर आई बटन पर क्लिक करके देख सकते हैं और दोस्तों और यहां मंदिर का में गेट है जहां से इंटी की जाती है और यह भगवान सीव की प्रतिमा जो की नहीं लगाई है आप देख रहे होंगे दोस्तों और आप यहां की सुन्धरता देख सकते हैं दोस्तों यहां पर सोमवार के दिन भारी भीड होता है जैसा कि आप अगर आप तक सावन के जो की सोमवार का वीडियो और आरती का वीडियो नहीं देखा है तो आप वह अभी लोग यहां पर आएं और भगवान स्री को जल चढ़ाने का उन्हें मौका प्राप्त हो दोस्तों आपको यह वीडियो कैसी लगी कमेंट में हमें जरूर बताएं इसी के साथ मिलते हैं नेक्ष्ट वीडियो में तब तक के लिए जय हिंद जय भारत हर हर महादेव